Tejasswi प्रकाश की ये स्ट्रॉन्ग गेम स्ट्रैटेजी ही तेजस्वी को इतनी आगे तक लेकर जाती है। तेजस्वी ने क्या गजब का गेम खेला है और वाकई तेजस्वी की इस गेम स्ट्रैटेजी को जानकर आप भी काफ़ी तारीफें करेंगे तेजस्वी की। क्या है पूरी खबर आपको मैं बताने वाली हूँ इस वीडियो में। नमस्कार, मैं स्निग्धा स्वागत करती हूँ आप सभी का हमारे चैनल पर। लाइव फीड से आपको खबरें बता रही हूँ। यहाँ पर तेजस्वी प्रकाश ने जो बातें कही हैं फ्रेंडशिप पर, वो वाकई काबिल तारीफ है। तेजस्वी कहती हैं कि अगर मैं निशांत से बात कर रही हूँ, उमर से बात कर रही हूँ, करण से बात कर रही हूँ, इसका ये मतलब नहीं है कि मैं तुझे, राखी को या फिर देवों को मैं भूल जाऊँगी या फिर मैं प्रतीक को भूल जाऊँगी। मेरे लिए सब बराबर हैं। मैं अगर उनसे भी बात कर रही हूँ तो मैं तुम्हारे भी, तुम लोगों ने भी जो किया है वो मैं हमेशा याद रखूँगी और मैं उसे मेंटेन करके रखूँगी। तो वैसे में यहाँ पर तेजस्वी प्रकाश ने अपने दुश्मनों को भी दोस्त बना लिया है और ये काफ़ी अच्छी स्ट्रैटेजी है तेजस्वी की कहीं ना कहीं। जहाँ कल तक ये अगेंस्ट थे देवोलेना, राखी, प्रतीक तेजस्वी के खिलाफ थे, आज के डेट में राखी, देवोलेना, प्रतीक ये सभी के सभी तेजस्वी के सपोर्ट में है और तेजस्वी ने ये कर दिखाया है। अपने दोस्तों को तो उन्होंने साथ रखा ही रखा है, लेकिन दुश्मनों को भी दोस्त बना लिया है। तो तेजस्वी की ये जो गेम स्ट्रैटेजी है वो उन्हें काफ़ी आगे तक लेकर जाने वाली है। तेजस्वी ने जिस तरीके से गेम खेला है अब तक, वाकई काबिल तारीफ है और आगे भी इस वजह से तेजस्वी प्रकाश बढ़ती जा रही है। इस वजह से तेजस्वी प्रकाश को स्ट्रॉन्गेस्ट कंटेंडर कहा जाता है। तो फाइनली तेजस्वी प्रकाश जो ने जो ये गेम स्ट्रैटेजी क्रिएट की है दुश्मनों को भी दोस्त बनाकर, इस पर आपके क्या है रिएक्शन? क्या कहना चाहेंगे आप जब तेजस्वी प्रकाश ने ऐसी गेम स्ट्रैटेजी अपनाई है? कमेंट करके बिल्कुल बताएं। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें चैनल के साथ।